प्रियो, बाइबल बताती है, शैतान जो हमारा शत्रु है, गरजने वाले सिंह के समान किसे फाड़ खाऊं सोचकर घूमता रहता है। उसकी केवल एक ही आशा है, परमेश्वर के साथ आपकी संगति को, शांति को, मेल को दूर करना है। क्योंकि जब तक आपका कनेक्शन परमेश्वर के साथ है, वो कुछ नहीं कर सकता। परमेश्वर के साथ आपका कनेक्शन होने से आप आनंद से जिएंगे, शांति से जिएंगे, समृद्धि के साथ जिएंगे, सारी आशीषों का अनुभव करेंगे। ये शैतान बिल्कुल पसंद नहीं करता है, इसलिए वो क्या करता है? परमेश्वर के साथ आपके मेल मिलाप को, परमेश्वर के साथ आपके लिपटे हुए इस अद्भुत संबंध को दूर करने की कोशिश करता है। इस तरह दूर करने की प्रक्रिया में सामान्य रूप से शैतान क्या उपयोग करता है जानते हैं? आकर्षण। जिसके प्रति आप आकर्षित होते हैं उसी का उपयोग करेगा। आज मैं सीधे एक प्रश्न पूछ रहा हूं, आप कुछ ना सोचें। आज आप जिस पाप को कर रहे हैं, जिस पाप के आप आज गुलाम हैं, जिस पाप से आप जय नहीं पा सक रहे हैं, जो पाप आपको बार बार गिराता है और पाप में डुबो देता है, उस पाप को शैतान आप में प्रवेश करने के लिए क्या उपयोग किया था? सुंदरता को ही ना, जो आपको पसंद है उसे ही ना, जो आपके आंखों के लिए आकर्षित था उसे ही ना। पता नहीं पाप क्यों दूर से देखने से आकर्षित दिखाई देता है, लेकिन पाप करने के बाद वो पाप आपके जीवन में अंधकार ले आता है। शैतान आपके जीवन में क्या करता है जानते हैं? पहले आपसे पाप कराता है, फिर कहता है ये गलत नहीं है, ये बुरा नहीं है, पाप भी नहीं है। इस तरह कहकर वो आपको भ्रमित करने की कोशिश करता है और अंत में आप उसकी बातों को सुनकर यदि पाप कर दिए तो वो क्या कहता है? छी छी दुष्ट व्यक्ति, तुझे ऐसा पाप करना चाहिए क्या? तुझ जैसे को ऐसा पाप करना चाहिए क्या? तुझ जैसे को ऐसा बोलना चाहिए क्या? तुझ जैसे को ऐसा व्यवहार करना चाहिए क्या? तुझ जैसे को ऐसा गलत काम करना चाहिए था क्या? प्रभु की दृष्टि में तुम कितना नीच में काम किए हो जानते हो? ये निंदा कौन करता है? शैतान करता है। प्रोत्साहित करने वाला वही है, गिराने वाला भी वही है, उसके बाद आपकी बुराई करने वाला भी वही है। उसका उद्देश्य यह है कि आपको नरक में लेकर जाए। प्रियो, मैं पूछता हूं, वो क्या है जिसे आपके आगे चारे के रूप में डालकर आपको अधीन करने की कोशिश कर रहा है? सामान्यतः जब हम संदेश को सुनते हैं या आपका सेवक या पास्टर अद्भुत संदेश को जब देता है और उस संदेश के द्वारा जब आप जागृत हो जाते हैं, हम सच में जागृत होकर कहते हैं, प्रभु अब देखिए पिता, अब से मैं ऐसे जीऊंगा वैसे जीऊंगा, निर्णय ले लेते हैं।
प्रभु अब से मैं देखिए एलिया के समान जलन के साथ जीऊँगा, पौलुस के समान जागृत होकर जीऊँगा। प्रभु, प्रार्थना में हम ये सब बोल देते हैं और निर्णय ले लेते हैं। इस तरह निर्णय लेकर जब हम उत्साहित हो जाते हैं, शैतान देखता रहता है, कहता पहले तुम चर्च से बाहर तो निकलो। क्या पहले तुम चर्च से बाहर निकलो? क्यों, किस लिए? तुम क्या कहना चाहते हो, क्या निर्णय लेना चाहते हो, वो सब चर्च में ले लो, कोई बात नहीं है। चर्च से तुम बाहर निकलो। तुम्हारे आगे क्या रखने से तुम झुक जाओगे, अधीन हो जाओगे, मैं अच्छे से जानता हूँ। प्रिय भाई और बहनों, आपके विषय में, मेरे विषय में, हमारे विषय में हमसे भी जो अच्छी रीति से जानता है वो शैतान है। वो अच्छे से जानता है। क्या जानता है? हमारी कमजोरी क्या है, हमारे जीवन में हम किस विषय में कमजोर हैं, वो अच्छे से जानता है। इसलिए तो उस एरिया में आपको ले जाकर झुकाने की कोशिश करता है। इसीलिए तो दूसरे किसी भी विषय में आप कितने भी बलवान क्यों ना हो, उस विषय में आकर आप सिर झुका देते हो ना। दूसरे विषय में आप कितने भी आत्मिक दिखाई क्यों ना दें, उस एरिया में पहुँचने के बाद उस विषय में आप आकर झुक जाते हैं ना। क्यों झुक जाते हैं? शैतान जानता है कि क्या आपके सामने लाएँ ताकि आप झुक जाएँ। प्रियो, कहते हैं सांपों को पकड़ने वाला सांपों को आसानी से अधीन करने के लिए एक जड़ को लेता है। हम सांप को देखकर डर जाते हैं, उसके पूंछ को देखकर भी डर जाते हैं, लेकिन उसके पूंछ को ही देखकर डरने वाले हम घर में यदि सांप आने से सपेरे को बुलाते हैं। उस सपेरे को बुलवा कर देखो वो वहाँ पर घुसा है कहने से सपेरा जब उस सांप को बाहर निकालता है, वो फुफकारता है, वो फुफकारता रहता, फुफकारता रहता है। उसके हाथ में एक जड़ रहता है, उस जड़ी बूटी को वो हाथ में लेकर इस तरह उसे दिखाने लगता है। फुफकारने वाले सांप को जड़ी बूटी दिखाने से फुफकारता हुआ वो सांप, फुफकारता हुआ वो सांप, फुफकारता हुआ वो सांप, फुफकारता हुआ वो सांप, वो जैसे ही जड़ी बूटी दिखाता है, बस फुफकारना छोड़कर सिर झुका दिया। प्रियो, किस लिए? वो सांप किस तरह फुफकारते हुए अपने गुस्से को, क्रोध को दिखाता है। उसके गुस्से और क्रोध को शांत करने वाला जड़ी बूटी इसके हाथ में है। हम भी चर्च में कितने भी फुफकार मार लें, शैतान कहता तुम बाहर आओ, मेरे पास है ना। तुम्हें क्या दिखाने से तुम्हारी ये आत्मिकता और तुम्हारा उत्साह और उमंग और ये जोश, क्या दिखाने से तुम इन सबको छोड़कर मेरे पीछे आ जाओगे? बाहर तो निकलो, चर्च से बाहर आओ। मैं पूछता हूँ प्रिय भाई और बहन, उस सांप के क्रोध और गुस्से को शांत कर देने के लिए सपेरे के पास एक जड़ी बूटी है। फिर आज शैतान आपको क्या दिखाकर आपकी आत्मिकता को शांत कर रहा है?
क्या है जिसे शैतान आपके आगे लाकर परमेश्वर के प्रति आपकी जागृति को या पवित्र जीवन जीने की आशा को, प्रार्थना के प्रति प्यास को, बहुत से लोग बचाए जाना है इस जिम्मेदारी और आशा को आज आपके जीवन में ना रहे, वो आपको क्या दिखाकर आपकी अद्भुत आत्मिकता को दबा दे रहा है। उत्तम सेवकाई को और एक उत्तम सेवक को आज अपने अधीन कर रहा है। एक बार सोचिए, हम किसके अधीन हो रहे हैं? प्रियो, उस दिन शैतान हव्वा को अधीन करने के लिए सुंदरता को ही उपयोग किया। मत भूलिए, आपके जीवन को, हमारे जीवन को नाश करने के लिए शैतान कुछ भी उपयोग कर सकता है और आज उपयोग करने वाले में जिसके आप अधीन हो चुके हैं, कुल मिलाकर वो जान जाता है इस औजार को उपयोग करने से आप पकड़े जाओगे। वो औजार क्या है? उस विषय में यदि हम प्रभु के सामने पश्चाताप नहीं करेंगे तो सभी विषयों में मैं ठीक हूं प्रभु, लेकिन एक विषय में मैं गिर रहा हूं। वो एक परीक्षा शैतान मेरे सामने लाने से मैं अधीन हो रहा हूं। उस एरिया में जाते ही मैं पाप में गिर जाता हूं। उस व्यक्ति से बात करते ही मैं पाप में गिर जाता हूं। वो टीवी चैनल ऑन करने से बस, वो चैनल देखने से बस, उस यूट्यूब में जाने से बस, उस वेबसाइट में जाने से बस मैं शैतान के अधीन हो जाता हूं, पकड़ा जाता हूं। मैं उस घर में जाऊं तो बस पाप में गिर जाता हूं। क्या है ये? कहां है ये? निश्चय आज हमें उससे जय पाना है। अगर ऐसा नहीं तो निश्चय उसके कीमत को चुकाना पड़ेगा। बाइबल बताती है पाप की मजदूरी मृत्यु है। उसके बाद मनुष्य सीधे नरक में जाता है। जानबूझकर जो पाप और गलती आप करते हैं उसके लिए दंड मिलेगा। लेकिन शैतान क्या कहता है जानते हैं? दंड नहीं है कहता है। सबसे पहला, हव्वा को गिराने के लिए, आदम को गिराने के लिए शैतान ने जो षड्यंत्र रचा वो है सुंदरता। और दूसरा षड्यंत्र क्या है देखेंगे, आइए। तीसरा अध्याय पहला वचन। यहोवा परमेश्वर ने जितने बनेले पशु बनाए थे उन सब में सर्प धूर्त था। उसने स्त्री से कहा, क्या सच है कि, क्या सच है? हेलो हव्वा, तुमसे एक बात करनी है। क्या है बोलो? ये सच है क्या? क्या चीज? परमेश्वर किसी फल को खाने से मना किए हैं क्या? सच है? हाँ, मना किए हैं।
उस फल को खाने से तुम मर जाओगे बोले क्या? हाँ बोले हैं। तुम एक बात जानते हो क्या है? वो झूठ है। वो क्या है? वो झूठ है। क्या परमेश्वर ने जो कहा है वो सही नहीं है? परमेश्वर ने जो कहा कि उस फल को खाने से हम मर जाएँगे, क्या ये गलत है? अरे पगली, वो सत्य नहीं है। तो फिर ऐसे क्यों बोले? वही बता रहा हूँ मैं, वही बता रहा हूँ। परमेश्वर ने जो कहा था वो सत्य नहीं है। कितनी भयानक बात है प्रियो। शैतान सबसे पहले मनुष्य को गिराने के लिए जो उपयोग किया था, उस साजिश में सुंदरता एक है तो दूसरा है संदेह। किस पर संदेह? जिस परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया उसी मनुष्य के मन में परमेश्वर के प्रति शैतान क्या उत्पन्न कर रहा है? संदेह उत्पन्न कर रहा है। तुम विश्वास करते हो उस पर? उनके वचन पर विश्वास कर रहे हो? पागल हो। उन्होंने जो कहा सत्य नहीं है। प्रियो, ये कितना भयानक है। आज शैतान मनुष्य को अपने इतना अधीन कर ले रहा है कि परमेश्वर के ऊपर ही भरोसा ना करे, ऐसा कर रहा है। ये सच नहीं है क्या? असली में आज कितने लोग परमेश्वर नहीं है कहने वाले नहीं हैं प्रियो। इस बात को वे क्यों कह रहे हैं? विश्वास नहीं है। किस पर विश्वास नहीं है? मनुष्य को बनाने वाले परमेश्वर पर ही शैतान विश्वास को दूर कर दिया है। ये वे लोग हैं जो आत्मिक नहीं हैं और जो लोग गैर हैं, जिनके अंदर परमेश्वर पर विश्वास नहीं है, वे परमेश्वर पर विश्वास ना करें ऐसा कर दिया, इसलिए वे परमेश्वर नहीं है कह रहे हैं। ये कितनी भयानक बात है प्रियो। अभी मेरे आँखों के सामने ये पुस्तक है तो इस पुस्तक को बनाने वाला है कि नहीं बताइए? निश्चय है। ये छोटा सा घड़ी है, इस घड़ी को तैयार करने वाला है कि नहीं बताइए? ये कॉमन सेंस है ना? है। मेरे हाथ में वॉच है, इस वॉच को बनाने वाला है कि नहीं बताइए? है। ये ब्लेजर मैं पहना हूँ, इस ब्लेजर को बनाने वाला, तैयार करने वाला व्यक्ति है कि नहीं बताइए? है। आपके आँखों के सामने जो भी वस्तु दिखाई दे रही है, दिखाई दे रही है तो उसे बनाने वाला कोई ना कोई है, इसलिए दिखाई दे रही है ना। इतने कॉमन सेंस को रखने वाले हैं मनुष्य, यदि आप हैं तो आपका बनाने वाला कोई ना कोई है ना। हाँ, मैं उस बात को नहीं मानता। आप क्या बोलेंगे बताइए? इसे क्या कहेंगे? जानते हैं बाइबल में लिखा है, मूर्ख ने कहा कि, क्या कहा? परमेश्वर है ही नहीं। प्रियो सुनिए, आज हमारे बीच कोई है क्या आपकी आँखों के सामने दिखाई देने वाली हर वस्तु रची गई है और उसका रचने वाला कोई ना कोई है, आप मानते हैं, लेकिन आपको रचने वाला नहीं है कह रहे हैं। इससे बड़ी मूर्खता क्या हो सकती है? ये परमेश्वर नहीं है कहने वालों के विषय में है, लेकिन आज हम सब मानते हैं ना कि परमेश्वर है। हम परमेश्वर हैं, विश्वास करते हैं। लेकिन शैतान क्या करता है जानते हैं? हम जिस पर विश्वास करते हैं और मानते हैं उस परमेश्वर के प्रति हमारे मन में संदेह ले आता है, नफरत ले आता है, मन में अविश्वास ले आता है। शैतान जो शुरू से हमला करता आया है, किसके ऊपर जानते हैं? परमेश्वर के वचन के ऊपर, उनके बातों पर। परमेश्वर ने ऐसा कहा क्या? इस बात को कहा क्या? यानी किस पर संदेह उत्पन्न कर रहा है? परमेश्वर के वचन के ऊपर। उस वचन को विश्वास करने नहीं देना है। इसलिए आज पूरे विश्व में पवित्र बाइबल के ऊपर जितना अधिक हमला हो रहा है, इस विश्व में किसी और पुस्तक के ऊपर नहीं हो रहा है। किसी पुस्तक को फाड़ते हुए आप देखें क्या? किसी पुस्तक को जला देना आप देखें क्या? विश्व में सबसे अधिक पढ़ी जाने वाली पुस्तक बाइबल है। अभी भी गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में सबसे अधिक बिकने वाली पुस्तक बाइबल है और सबसे अधिक अनुवाद की जाने वाली पुस्तक बाइबल है और सबसे अधिक आज भी प्रिंट होने वाली पुस्तक बाइबल है। इस तरह पूरा विश्व जानता है। उतना ही क्यों? प्रियो, क्या आप इस बात को जानते हैं? जॉन गुटनबर्ग के द्वारा प्रिंटिंग प्रेस को आविष्कार करने के बाद सबसे पहले जो प्रिंट की गई थी वो पुस्तक बाइबल थी। सबसे पहले भारत देश में कौन सा ग्रंथ प्रिंट हुआ बताइए? बाइबल है प्रियो। कहीं और की बात छोड़ दीजिए, हमारे भारत देश में सबसे पहले जिस पुस्तक को प्रिंट किया गया था हमारे देश में वो बाइबल है, क्योंकि हमारे देश में जिन्होंने सबसे पहले प्रिंटिंग प्रेस को लाए थे वे हैं विलियम कैरी नाम के इंग्लैंड के वासी। इंग्लैंड देश के वासी विलियम कैरी जब प्रिंटिंग प्रेस को हमारे देश में लेकर आए, उनके द्वारा प्रिंट की गई पहली पुस्तक है बाइबल। पूरे विश्व में सबसे अधिक पढ़ी जाने वाली पुस्तक के रूप में, सबसे अधिक प्रिंट की जाने वाली पुस्तक के रूप में, अनुवाद की जाने वाली पुस्तक के रूप में जाना जा रहा है। तो ऐसे पवित्र ग्रंथ बाइबल को क्यों नाश करना चाहते हैं? प्रियो, शायद आप ना जानते हो, मैं और मेरे परिवार के लोग अभी मसीह हैं। एक समय में हमारा परिवार या फिर मैं या हमारे माता-पिता मसीह नहीं थे। मसीह के विषय में बात करने से, चर्चा करने से या नाम लेने से पता नहीं क्यों बहुत क्रोधित होते थे, एक तरह से द्वेष करते थे और नफरत करते थे। ऐसा विरोध करने वाला और द्वेष करने वाला परिवार था हमारा परिवार। कुछ लोग आज भी बाइबल से नफरत करते हैं। आज भी हमारे परिवार में पत्नी का बाइबल पढ़ना पति को पसंद नहीं, बाइबल पकड़ना भी पसंद नहीं। प्रियो, बड़े शान से लड़के और लड़कियाँ नंगी तस्वीरों वाले मैगजीन को अगर अपने घर में लाने से माता पिता अधिक ध्यान नहीं देते हैं। बेकार के साप्ताहिक पत्रिकाएँ, उपन्यास, बेकार के फिल्मी पत्रिकाएँ, नंगी तस्वीरें वाली पुस्तकें, बेकार के आर्टिकल वाले पुस्तकों को जब बच्चे पढ़ते हैं, माता पिता उतना ध्यान नहीं देते हैं। अब सेलफोन आ गया तो अब उनकी मर्जी है। अगर माता पिता बच्चों से कहें कि तुम इस तरह हमेशा मोबाइल में लगे नहीं रह सकते, कहने से आज की स्थिति क्या है जानते हैं? बच्चे माता को पिता को भी छोड़ने के लिए तैयार हैं और कुछ पत्नियाँ तो पति को भी छोड़ने के लिए तैयार हैं। आप बुरा मत मानना प्रिय भाइयों और बहनों, मैं आपसे एक प्रश्न पूछ रहा हूँ, पत्नी चाहिए या सेलफोन चाहिए? किसका चुनाव करोगे आप? प्रिय बहन, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आपको सेलफोन चाहिए या पति चाहिए? ऊपर से आप पति कहने से भी, हाँ, आ, पति के बिना जी सकती हूँ लेकिन सेलफोन के बिना मैं नहीं जी सकती जी। ये है आज की वास्तविक परिस्थिति। उतना क्यों प्रियो, बच्चा रोने से एक समय माँ दुलारती थी, लोरी गाया करती थी। अभी माँ के पास इतना धीरज कहाँ है बताइए? छोटा बच्चा रो रहा है समझिए, माँ दुलार नहीं रही है, चाँद को नहीं दिखा रही है, लोरी नहीं सुना रही है, उसके हाथ में सेल फोन दे रही है, पता नहीं ये क्या है। उसकी उम्र एक साल हो सकती है, सात महीने हो सकती है, वो साल भर का क्यों ना हो, सेल फोन देखते ही अपना रोना बंद कर देता है प्रियो, उसको भी लग गई लत। ये है स्थिति। प्रिय भाइयों और बहनों, आरंभ से शैतान किस पर हमला कर रहा है जानते हैं? परमेश्वर के वचन के ऊपर। जिस वचन को परमेश्वर ने कहा है उस वचन पर शैतान हमला कर रहा है। उस वचन पर हव्वा विश्वास न करे ऐसा किया। उतना क्यों प्रियो? अब्राहम और सारा को परमेश्वर चुने कि नहीं? हाँ चुने थे। संतान दूँगा बोले ना? हाँ दूँगा बोले। वो दोनों विश्वास किए? हाँ विश्वास किए। इस तरह विश्वास करने के बाद एक दिन सारा आकर, स्वामी आपसे एक बात कहनी है। क्या है बोलो?
परमेश्वर संतान देने का वचन दिया है, लेकिन पता नहीं क्यों, पता नहीं क्यों मुझे थोड़ा संदेह है। क्यों, क्या संदेह है? पुत्र होगा कि नहीं होगा? तो फिर अभी तुम क्या कहती हो? मेरे गर्भ से जन्म ले या ना ले, मेरी दासी हाजिरा है ना, कम से कम उसके गर्भ से तुम्हारे द्वारा एक पुत्र हो तो उसे ही अपना पुत्र समझूँगी। ये कहकर संदेह करके तो प्रियो, उस दिन सारा अपने पति के पास अपनी दासी को भेजी। सारा किस पर संदेह की बताइए, बताइए। साक्षात परमेश्वर के वचन पर। प्रिय भाइयों और बहनों, कृपया ध्यान दीजिए, आपके जीवन में जब कष्ट आते हैं, आपके जीवन में जब समस्या आते हैं, आपके जीवन में अचानक कोई बीमारी आने से सब कुछ ठीक था, स्वस्थ हूं, कोई कमी नहीं है, ऐसे सोचने के समय में अचानक आपका स्वास्थ्य बिगड़ने से, नौकरी में ठीक है, अच्छी नौकरी है, परमानेंट हो गया है, वेतन अच्छी मिल रही है, बच्चों को पढ़ा पा रहा हूं, आर्थिक रूप से कोई समस्याएँ नहीं है, ऐसे सोचने के समय अचानक आर्थिक रूप से हानि उठाना पड़े तो दामाद और बेटी अच्छे से रह रहे हैं, हमें अच्छा दामाद मिल गया, इस तरह आप सोच रहे थे और खुश हो रहे थे और सबको बता रहे थे, आनंदित थे। तब अचानक बेटी फोन की, माँ वे अच्छे व्यक्ति हैं, मैं भी भरोसा किए, आप भी भरोसा किए। छह महीने साथ रहने के बाद मालूम चला उन्हें बहुत सी गंदी आदतें हैं। इस बात को सुनकर माँ परेशान हो गई और बेटी भी परेशान हो गई। ये क्या है बेटी, बहुत अच्छा दामाद मिला है, हम सोचे ये परमेश्वर की मर्जी है, सोचे वे आत्मिक हैं, सोचे अभी तुम ऐसे क्यों बता रही हो? वही तो माँ, वे आत्मिक है सोचे, बपतिस्मा लिए हैं सोचे, लेकिन हम जैसे सोचे वैसा नहीं है। बहुत दुष्ट है माँ, मुझे बहुत दुख दे रहा है माँ। ऐसी स्थिति या ऐसी परिस्थिति आने से सामान्यतः हम किससे प्रश्न करते हैं जानते हैं प्रियो? बताइए किससे प्रश्न करते हैं? परमेश्वर से प्रश्न करते हैं। इस विवाह को करने से पहले परमेश्वर से क्या हमने पूछा, प्रभु ये आपकी मर्जी है या नहीं? नहीं पूछे। इस विवाह को करने से पहले हम किससे संपर्क किए? मुहूर्त देखने वालों से संपर्क किए। क्या ये सच नहीं है? मसीह लोग मुहूर्त नहीं देखते हैं क्या? कौन सा दिन अच्छा नहीं देखते हैं? अंधविश्वास नहीं है कहेंगे? कई बार मेरे पास वेडिंग कार्ड लाकर आशीष दो कहते हैं। उस वेडिंग कार्ड को हाथ में लेकर मैं देखता हूं, वेडिंग कार्ड दिखा रहे हैं, नहीं देखने से कैसे? उनकी खुशी के लिए वेडिंग कार्ड को खोलता हूं, उसे देखता हूं, लड़के का नाम क्या है, लड़की का नाम क्या है देखता हूं, कहाँ की शादी है, कौन शादी दे रहा है। इस तरह देखने के बाद विवाह ग्यारह बजकर नौ मिनट में, आहा, पवित्र विवाह है, कितने बजे हैं? ग्यारह बजकर नौ मिनट में है। क्या है ये? क्यों, किस लिए ग्यारह बजे विवाह नहीं कर सकते, बारह बजे नहीं कर सकते? पवित्र विवाह कह रहे हैं, पवित्र परमेश्वर उतर आएगा कह रहे हैं, पवित्र सेवक कह रहे हैं, पवित्र समाज और पवित्र कलीसिया कह रहे हैं। इन सब के बीच पवित्र विवाह होना है, लेकिन मुहूर्त के अंदर होना है। मूर्ख हैं प्रियो, मूर्ख हैं। आरंभ से परमेश्वर क्या कर रहा है जानते हैं? परमेश्वर के बातों के ऊपर, परमेश्वर के वचन के ऊपर हमला कर रहा है। क्या ये सच है? परमेश्वर कुछ कहा है? कहा है? क्या कहा है? इन फलों में से कोई भी फल खा सकते हो, लेकिन इस फल को मत खाना कहा है। खाओगे तो मर जाओगे। किसने कहा तुमसे ये बात? उनकी बात सच है सोच रहे हो तुम? ये सच नहीं है, ये सच नहीं है। वो जो बोले सच नहीं है। साक्षात शैतान परमेश्वर के वचन पर ही हमला किया, परमेश्वर के वचन पर हमला कर रहा है। इस वचन को लोगों तक पहुंचने नहीं दे रहा है। हम जो सेवक हैं, हम जो कलीसिया के रखवाले हैं, कलीसिया को देने के लिए हमारे पास कुछ है कहने से, वो है परमेश्वर का खरा वचन। महान पवित्र प्रेमी परमेश्वर पिता, बहुत ही सीधे और स्पष्ट उत्पत्ति तीन अध्याय से छह हजार वर्ष पहले अदन की वाटिका में घटित घटना को स्पष्ट रूप से आप हमें दिखाएं। बोया गया ये संदेश हर एक के हृदय में फलवंत होना है पिता। सुंदरता को आधार बनाकर उस दिन आत्मिकता को नाश कर दिया था वो शैतान संदेह उत्पन्न कराया। आपके वचन पे ही संदेह, उस पर विश्वास करने नहीं दिया। पिता आज आपके वचन पर विश्वास करने नहीं दे रहा है, आपके वचन को सुनने नहीं दे रहा है, आपके वचन को पढ़ने नहीं दे रहा है, आपके वचन का प्रचार करने नहीं दे रहा है। पिता ऐसी स्थिति और परिस्थिति से हमें छुड़ाइए। बोए गए इस वचन को सुनकर विश्वास करके आज्ञाकारी होकर अब से लेकर एक अच्छे और विश्वास योग्य विश्वासी के रूप में जीना है। ये सोचकर जो अपना जीवन आपको अर्पण कर रहे हैं उन सबको आशीष दीजिए, अपवित्रता से छुड़ा लीजिए, अद्भुत आत्मिक व्यक्ति बनाकर आशीष दीजिए। यीशु के नाम से मांगते हैं पिता, आमीन।